हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने favourite YouTube channel FREE CLASSES में, जहां हम और आप मिलके RRB, NTPC and GROUP D की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, हम PHYSICS, मैथ्स और रीजनिंग तीनों की क्लास कंडक्ट कर रहे हैं। तो आप अगर मैथ्स और रीजनिंग की क्लास नहीं देखते हैं तो आप जाके देख सकते हैं। और अभी हम PHYSICS की क्लास कर रहे हैं, जिसमें हमने मोशन, UNIT AND DIMENSION ख़त्म कर लिया है और अब हम कर रहे हैं Gravitation। Gravitation में कल हमने देखा था कि कैसे हम लोग का Gravitation फोर्स क्या होता है, Gravity क्या होता है, Gravity कैसे डिस्कवर किया गया, किसने किया, और यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जो है उसकी वैल्यू क्या होती है, ये किसने फाइंड किया, हेनरी कैवेंडिश ने फाइंड किया यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू होती है six point six seven into ten की power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर। फिर हमने देखा था कि Gravitation जो है वो फोर्स होता है जिसका अब फिर हम Gravity निकालते हैं कि अर्थ की Gravity कितनी है, Gravity मतलब किस एक्सेलेरेशन से अर्थ हमें अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, वो हमने निकाला। फिर हमने देखा earth acceleration due to Gravity on earth, तो इसमें हमने देखा mass of earth, radius, gravitation constant. फिर हमने निकाला तो इसकी वैल्यू है nine point eight one metre पर सेकेंड स्क्वायर। फिर हमने देखा था कि Gravitation मून पे कितनी होती है, उसकी वैल्यू कितनी होती है, mass of moon, radius of moon, फिर ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, क्योंकि ये हमने देखा था कि ग्रेविटेशन कांस्टेंट जो है हर जगह सेम होती है। तो फिर हमने देखा था कि जो फोर्स निकलता है हम लोग का वहाँ पे वो अर्थ के सिक्स टाइम्स कम निकलता है, मतलब जो Gravity है मून पे वो अर्थ डिवाइड बाय सिक्स है। तो उसके बाद हमने देखा था कि अगर हम टेन के जी अर्थ पे हैं मास है तो अर्थ पे हम कितना फोर्स एग्जर्ट करेंगे, 98.1 न्यूटन, वही मून पे हम करेंगे डिवाइड बाय सिक्स न्यूटन, 98.1 डिवाइड बाय सिक्स। आज हम देखने वाले हैं कि अर्थ के ऊपर ही कैसे Gravity का वेरिएशन होता है। देखिए, हम लोग को पता है ये अर्थ है, हम स्फीयर मानते हैं, बट क्या है ये ऊपर से, जैसे सेंटर है अर्थ, ऊपर से थोड़ा चिपटा है, मतलब ये रेडियस और ये रेडियस, अगर ये इक्वेटर है और ये पोल्स है, तो जो ये रेडियस है और ये रेडियस है, तो ये रेडियस कम है और ये रेडियस थोड़ा सा ज़्यादा है, मतलब एग्जैक्टली स्फीयर नहीं है। तो अब देखिए, अगर हम यहाँ पे खड़े होते हैं तो हम लोग को पता है जी क्या होता है, G M by R square. तो ये रेडियस अगर कम है पोल्स पे तो आर स्क्वायर कम हो गया, तो यानी जी हम लोग का ज़्यादा होगा। और जो पोल्स पे होती है जी की वैल्यू वो एग्जैक्ट होती है 9.81 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। बट अगर हम इक्वेटर पे जाते हैं तो इक्वेटर पे स्लाइटली हायर रेडियस होता है। एग्जैक्टली हमारे स्फेयर नहीं है, थोड़ा ऊपर से हम बोलते हैं जैसे ऑरेंज शेप का। ऑरेंज कैसा होता है, ऊपर की तरफ से थोड़ा चपटा होता है और साइड से थोड़ा मोटा होता है, तो दैट्स वाई। अब यहाँ पे है तो G equal to G M by R square, R square. तो यहाँ का जो रेडियस है थोड़ा सा बड़ा है, यानी अगर मैं इसको रेडियस वन लिखता हूँ और ये रेडियस टू लिखता हूँ तो R one smaller than R two, तो G M by R square. तो ये क्या होगा, जो इक्वेटर पे होगा G at equator is less is greater than, sorry उल्टा बोल दिया मैंने, is less than G at pole, क्योंकि इसका रेडियस ज़्यादा है तो इस वजह से ये कम हो जाएगा पूरा। तो G at equator is less than G at pole, ये जी एट पोल है। पोल पे हम लोग की वैल्यू होती है 9.81 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो जैसे जैसे हम पोल से इक्वेटर की तरफ आते हैं वैसे वैसे हम लोग की Gravity कम होती है। यहाँ पे हाईएस्ट पोल पे और यहाँ पे लोएस्ट। लोएस्ट मतलब सरफेस ऑफ अर्थ पे, इक्वेटर पे लोएस्ट होती है। क्या हो अगर हम अर्थ के अंदर जाते हैं तो Gravity हमारी कम होती है या ज़्यादा होती है, देखते हैं। Gravity इनसाइड अर्थ, देखिए अर्थ हो गया, ये इसका सेंटर है। अगर कोई ऑब्जेक्ट या फिर पर्सन यहाँ पे है तब तो हमने देख लिया सबसे हाईएस्ट होगी, जो पोल्स पे होती है सबसे हाईएस्ट Gravity. अगर मैं फिर अंदर आता हूँ, मान लीजिए मेरा ऑब्जेक्ट ये आ गया, तब रेडियस तो कम हो गया, तो हमने देखा था G equal to G M by R square. तो अब आप बोलेंगे कि अगर रेडियस कम हो गया तो Gravity बढ़नी चाहिए, बट अब देखिए जो यहाँ पे मास है वो दो पार्ट में मैं डिवाइड कर रहा हूँ। एक तो जो हम जहाँ पे खड़े हैं उसके नीचे का रेडियस और ऊपर का, तो जो ये मास है वो तो हम लोग को अंदर की तरफ अट्रैक्ट करेगा, बट जो आउटर मास है वो हम लोग को बाहर की तरफ अट्रैक्ट करेगा। तो इससे क्या होता है कि हम लोग इनसाइड भी जाते हैं तो हम लोग का जो Gravity और डिक्रीज होता है। Inside earth, inside earth gravity decreases.
जैसे जैसे हम अंदर जाएँगे हम लोग का एक सरफेस अंदर की तरफ हमको अट्रैक्ट करेगा और एक सरफेस, क्योंकि हमने देखा था कि Gravity क्या होता है, मास जो होता है अट्रैक्ट करता है दूसरे मास को, यही हम बोलते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स। तो एक मास हमको अंदर की तरफ अट्रैक्ट करेगा, एक बाहर की तरफ। इस वजह से जो नेट ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है हम लोग को इनसाइड द अर्थ वो कम लगता है, डिक्रीज हो जाता है। और क्या हो अगर हम बिल्कुल सेंटर पे चले आए, तो अगर सेंटर पे आएँगे तो देखिए सेंटर पे आ गए तो यहाँ पे होता है जीरो Gravity, क्योंकि क्या होगा, कोई भी मास हमको यहाँ पे आ गए तो ये वाला मास अगर मैं इस सरफेस की देखूँ तो हमको इधर अट्रैक्ट करेगा, इधर वाला सरफेस इधर अट्रैक्ट करेगा, ऊपर वाला सरफेस ऊपर अट्रैक्ट करेगा, इधर वाला इधर अट्रैक्ट करेगा। तो क्या होता है, पूरा एक बैलेंस सिस्टम बन जाता है। तो एट सेंटर देखिए, first inside at certain, inside at certain certain radius gravity decreases, और सेकंड एट, अगर मैं बोलूं at centre of earth gravity becomes zero. Centre पे देख लिया हमने, Gravity क्या होती है हम लोग की, जीरो हो जाती है। तो अगर आपको अब कोई भी क्वेश्चन आएगा, अगर मैं पोल पे है तो हाईएस्ट, इक्वेटर पे है तो थोड़ा कम हो जाएगा क्योंकि रेडियस बड़ी आती है, सेंटर पे है तो जीरो हो जाएगा, और उसके बीच में कहीं पे भी बीच में रहे हम लोग तो हमारी Gravity कम होगी। यानी सबसे देख सकते हैं सबसे हाईएस्ट Gravity कहाँ पे होगी, सबसे हाईएस्ट Gravity होगा हम लोग का अर्थ पे, जो पोल पे होगा। हम लोग अगर क्या हो, अगर हम लोग हाइट पे, किसी हाइट पे जाते हैं, किसी अगर हाइट पे जाते हैं, अगर यहाँ पे है तो आप देख सकते हैं यहाँ से ये रेडियस इंक्रीज हुआ, बट मास उतना ही है, तभी भी हम लोग का डिक्रीज होगा। अगर हाइट पे जाते हैं तो फिर भी ग्रेविटेशनल फोर्स डिक्रीज होगा। तो third unit, at height gravity decreases. सबसे हाईएस्ट पोल पे, सबसे लोएस्ट सेंटर पे, और बाकी हम लोग बीच में रहें या फिर हाइट पे रहें, हम लोग की Gravity हमेशा डिक्रीज होगी। अब देखते हैं एस्केप वेलोसिटी।
एस्केप वेलोसिटी से आप क्या समझते हैं? देखिए, इससे अर्थ है, अगर इसके ऊपर कोई ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा, कोई भी ऑब्जेक्ट है उसके ऊपर कुछ ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा डाउनवर्ड, तो अगर मैं चाहता हूँ कि मैं किसी एक वेलोसिटी से थ्रो करूँ एक ऑब्जेक्ट को और वो ऑब्जेक्ट ग्रेविटेशनल फोर्स को छोड़ के बिल्कुल स्पेस में चला जाए, आउटसाइड स्पेस, मतलब वो जो ग्रेविटेशनल पुल है जो भी है, तो क्या होगा, यहाँ पे ज़्यादा होगा, जैसे जैसे ऊपर जाता है ग्रेविटेशनल पुल कम होता जाएगा, बट एक ऐसा पॉइंट आएगा जहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स बिल्कुल ज़ीरो, तो उससे हमको बाहर निकालने के लिए एक ऐसी वेलोसिटी चाहिए कि हम उसको बिल्कुल स्पेस में फेंक सकें। तो देखिए क्या होता है, देखिए क्या होता है, एस्केप वेलोसिटी जो वी ई होता है उसकी वैल्यू हम लोग जब निकालते हैं टू जी एम बाय में आर, क्या होता है, जैसे रेडियस जैसे जैसे बढ़ेगा, देखिए मान लीजिए यहाँ पे हम लोग अभी यहाँ पे हैं, हमने फेंका तो इस रेडियस से फेंक रहे हैं, तो हम लोग इस रेडियस से कितनी स्पीड, क्योंकि क्या होगा ना कि धीरे धीरे अगर मैंने इसको 12 किलोमीटर पर आवर से फेंका तो अभी 12 है, कुछ देर बाद 11 हो जाएगा, 10 कम होता जाएगा। बट एक मैं बिल्कुल मान रहा हूँ कि यहाँ पे अगर जैसे ये है, ये लास्ट पॉइंट है ग्रेविटी का, तो मैं इस वेलोसिटी से फेंकूँ कि यहाँ से निकल सके वो, चाहे वो 1 मीटर पर सेकेंड से निकले बट यहाँ से निकल सके। तो उस वेलोसिटी को निकालने के लिए ये फॉर्मूला है under root two G M by R square. हम लोग का डेरिवेशन नहीं देखना है, हम लोग को बस नॉर्मल फॉर्मूला मतलब है और देखते हैं इसकी वैल्यू क्या होती है। जब हम जैसे जी जानते हैं क्या होता है, universal gravitational constant, M mass of earth, R radius of earth. हमको ऑब्जेक्ट की मास से कोई मतलब नहीं है, ऑब्जेक्ट 5 के जी का है, 10 के जी का है, हम अगर सेटेलाइट भेज रहे हैं, अगर कोई रॉकेट भेज रहे हैं, हमसे उससे कोई मतलब नहीं है, हमको बस उतनी वेलोसिटी देनी है। तो इसकी जो वैल्यू होती है वी ई जो होता है अर्थ के लिए 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। देख सकते हैं कितना ज़्यादा वेलोसिटी है अगर हम किसी चीज़ को फेंकना चाहते हैं। देखिए इसमें क्या है ना कि अगर हमने फेंका यहाँ से, उसके बाद हम कोई उसको फोर्स कुछ भी अप्लाई नहीं कर रहे। एक बार मैंने थ्रो कर दिया 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड से, उसके बाद वो ऑब्जेक्ट है स्पेस में चला जाएगा, हम उसको फिर दोबारा लौट के नहीं आएगा कभी, इस स्पीड से अगर फेंकते हैं। वहीं जो अगर हम निकालते हैं मून के लिए, तो मून के लिए कितना हो जाएगा, मून के लिए होता है वी एम, अगर एस्केप वेलोसिटी वी एम लिखता हूँ मैं उसको, तो मून के लिए होता है two point three eight kilometre per second. देख सकते हैं अर्थ के लिए कितना ज़्यादा है, मून के लिए भी ज़्यादा है बट कंपैरेटिवली बहुत कम है अर्थ के। तो मून से अगर हमको बाहर फेंकना है तो वो आसान है हमको फेंकना। ठीक है, आप बोलेंगे कि रॉकेट जो होता है वो इतनी स्पीड से निकलता है, नहीं, रॉकेट में क्या होता है कि पर्टिकुलरली हर मिनट आप बोलेंगे कि रॉकेट क्या 11.2 किलोमीटर पर सेकंड से निकलता है जब यहाँ से निकलता है? तो नहीं, देखिए क्या होता है, रॉकेट के अंदर हमेशा फ्यूल जलता है और वो एक फोर्स एग्जर्ट करता है रॉकेट पे। फ्यूल बाहर निकलता है बर्न होके और एक फोर्स एग्जर्ट करता है, वो कंटिन्यूअस फोर्स होता है। तो अगर यहाँ से वो वन मीटर पर सेकंड से भी निकल रहा है, फिर भी वो क्या कर रहा है, फोर्स एग्जर्ट कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है और फोर्स की हेल्प से वो बाहर निकलता है। बट हम यहाँ पे बात करें कि एक बार हमने थ्रो कर दिया, उसके बाद ना हम उस पर फोर्स लगाएँगे ना कुछ लगाएँगे, वो बस बाहर निकलना चाहिए। तो मून के लिए हमारा 2.8 मीटर किलोमीटर पर सेकेंड, अर्थ के लिए 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। अगर मैं वही सन के लिए बोलूँ, अगर मुझे सन के लिए एस्केप वेलोसिटी निकालना हो तो सन के लिए देखिए बहुत ज़्यादा होता है, वी सन 618.03 किलोमीटर पर सेकेंड। देख सकते हैं सन से अगर हमको किसी चीज़ को एस्केप करवाना है तो कितना ज़्यादा है, 618.03 किलोमीटर पर सेकेंड। तो अभी मैं आपको कुछ चार्ट दिखाता हूँ जिसमें आप देख सकते हैं कि सन का, मरकरी का, वीनस का, अर्थ का, मार्स का, जुपिटर का, सारे प्लैनेट्स का है कि कितना कितना वेलोसिटी है, मतलब कितना कितना एस्केप वेलोसिटी है। अब देखते हैं ऑर्बिटल वेलोसिटी। ऑर्बिटल वेलोसिटी क्या होता है, देखिए ये अर्थ है। अगर मुझे अर्थ में से अगर किसी सैटेलाइट को लॉन्च करना है और मैं चाहता हूँ कि वो अर्थ के एक्सिस पे घूमता रहे, जैसे ऐसे घूमता रहे, तो इस वेलोसिटी से, जिस वेलोसिटी से मैं इसको थ्रो करूँगा इस डायरेक्शन में, वो होगा हमारा ऑर्बिटल वेलोसिटी। अब देखिए क्या होता है, अगर मैं इसको बहुत आराम से थ्रो किया तो एक टाइम आएगा वो ऐसे गिर जाएगा क्योंकि Gravity उसको पुल करेगी अपनी तरफ। फिर मैंने और तेज फोर्स लगाया तो यहाँ पे गिर जाएगा, और लगाया तो हो सकता है यहाँ पे गिर जाए, और लगाया तो हो सकता है यहाँ पे गिर जाए। फिर क्या होगा ना, एक टाइम मैंने जब एक इक्वल फोर्स लगा दूँगा तो ऐसा फोर्स लगाऊँगा जो उसको ऐसे रोटेट होके फिर वो इस जगह पे आ जाए, वो गिरे ही ना। मतलब क्या होगा, अर्थ अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, अर्थ अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, अपनी तरफ, अपनी तरफ, बट एक ऐसा पॉइंट आएगा जो अर्थ अट्रैक्ट कर तो रहा होगा अपनी तरफ, बट वो नीचे नहीं जा पाएगा। वो क्या है, टर्न तभी हो रहा है, देखिए ऐसे जाना चाह रहा है वो, अगर Gravity नहीं होती वो सीधा निकल जाता, Gravity है इस वजह से वो टर्न हो जा रहा है थोड़ा सा, Gravity है इस वजह से टर्न हो जा रहा है। तो उस वेलोसिटी से फेंकना जिसमें वो एक एक्सिस पे आ जाए, ना वो नीचे आए ना वो अर्थ से Gravity से बाहर निकले, तो उसको हम बोलते हैं ऑर्बिटल वेलोसिटी। तो अगर मैं मानता हूँ कि मैं इस पोजीशन पे ऑर्बिटल वेलोसिटी निकालता हूँ, मतलब सरफेस ऑफ अर्थ पे ऑर्बिटल वेलोसिटी अगर निकालना हो तो ऑर्बिटल वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है V O equal to under root G M by R.
अगर मैं सरफेस में मानता हूँ, मैं अगर यहाँ खड़े होके सरफेस पे, तब मैं ऐसा फोर्स लगाऊँ ताकि वो बस घूमता रहे, मतलब ज़मीन पे ना गिरे, बस वो सरफेस पे ही, जैसे वन मीटर की हाइट से अगर मैंने फेंका तो बस वन मीटर की हाइट से घूमता रहे। तो उसके लिए होता है हमारा अर्थ के लिए ऑर्बिटल वेलोसिटी 7.5 किलोमीटर पर सेकेंड। अगर मुझे सरफेस पे ऐसा ऑर्बिटल वेलोसिटी निकालना है, बट वही इसलिए हम, आपने देखा होगा सैटेलाइट जो होते हैं काफ़ी हाइट पे हम थ्रो करते हैं, जैसे हम लोग गए स्पेस पे ले गए और वहाँ से थ्रो किए, ताकि ऑर्बिटल वेलोसिटी जैसे जैसे हाइट बढ़ेगा, आपने देखा जैसे जैसे हाइट बढ़ा वैसे वैसे ऑर्बिटल वेलोसिटी कम होता जाएगा। डेट्स वाई हम लोग स्पेस में जाके एक हाइट, अच्छी खासी हाइट पे थ्रो करते हैं ताकि वो बस ऑर्बिट में फिक्स हो जाए और रोटेट होता रहे। क्योंकि हम सैटेलाइट्स के लिए करते हैं, जैसे हमारा नेचुरल सैटेलाइट है और आर्टिफिशियल है, तो नेचुरल तो हमारा मून है, तो हम मून के साथ कुछ कर नहीं सकते, ना हमने उसे प्लेस किया है, वो गॉड ने किया है। बट जो आर्टिफिशियल सैटेलाइट हैं वो हम प्लेस करते हैं अपनी हेल्प के लिए, जैसे टेलीकॉम इंडस्ट्री के लिए, जीपीएस के लिए, हम ये सैटेलाइट्स हमने सैटेलाइट वो डाल रखा है ऑर्बिट में। तो डेट्स वाई हम लोग ऑर्बिटल वेलोसिटी निकालते हैं। पहले हमने देखा यहाँ पे जैसे जैसे आर बढ़ेगा वैसे वैसे ऑर्बिटल वेलोसिटी कम होता जाएगा। केपलर ने हमको तीन लॉ दिए थे जिसमें प्लैनेट के मोशन के बारे में बताया गया था। तो देखिए देखते हैं केपलर्स फर्स्ट लॉ। देखिए हम लोग अभी तक एज्यूम करते थे जो हमारा अर्थ है, जैसे अर्थ है वो सन के बिल्कुल, जैसे ये सन हो गया तो अर्थ बिल्कुल सर्कुलर पाथ में मोशन करता है, ठीक है, ये सन हो गया, यहाँ पे अर्थ है तो बिल्कुल सर्कुलर पाथ में मोशन करता है। बट केपलर ने बताया जो प्लैनेट्स होते हैं वो मूव अराउंड जो सन के करते हैं वो इलिप्टिकल ऑर्बिट में करते हैं। मतलब क्या हुआ, इलिप्टिकल ऑर्बिट मतलब इस टाइप का, ठीक है, इस ऑर्बिट में करते हैं, जिसमें बताता हूँ आपको, जिसमें सन जो है किसी एक फोकी पे प्लेस होता है। मतलब इलिप्टिकल के दो फोकी बोलते हैं, एक इस हाफ को, इस हाफ के सेंटर को, और एक इस हाफ के सेंटर को। तो सन किसी एक फोकी पे प्लेस होता है और जो हमारा प्लैनेट्स होता है इस पाथ में मोशन करते हैं। जैसे ये हो गया, ये हो गया, तो एक पॉइंट पे दूर बहुत होते हैं, एक पॉइंट पे पास भी होते हैं। तो ये हमारा हो गया फर्स्ट केपलर्स का फर्स्ट लॉ। इस सन हो गया और ये प्लैनेट्स हो गए। अब केपलर का सेकेंड लॉ देखते हैं।
केपलर का सेकेंड लॉ बोलता है a planet moves round the sun in such a way that its areal velocity is constant. जो प्लैनेट होते हैं अर्थ के चक्कर लगाते हैं, बट इस तरीके से चक्कर लगाते हैं कि जो उनका एरियल वेलोसिटी होता है हमेशा कांस्टेंट होता है। जैसे आपने देखा, अब एरियल वेलोसिटी क्या होता है बताता हूँ। जैसे एरिया, एरियल वेलोसिटी बोलते हैं एरिया पर यूनिट टाइम। अभी कैसे हुआ, जैसे मानिए ये पाथ है, सन यहाँ पे है, एरियल वेलोसिटी मानिए जैसे ये से ये, मतलब यहाँ से यहाँ आने में अगर उसको दो दिन लगे, मानिए वन मंथ, ठीक है। अगर मैं मानता हूँ कि एक प्लेनेट है, यहाँ से यहाँ आने में वन मंथ लगा, फिर नेक्स्ट मंथ वो यहाँ से यहाँ आया वन मंथ, वैसे ही करते करते फिर वो नेक्स्ट मंथ यहाँ से आया, नेक्स्ट मंथ यहाँ से आया, नेक्स्ट मंथ यहाँ से यहाँ आया और नेक्स्ट मंथ यहाँ से यहाँ आया, आ गया। तो कहने का मतलब क्या है, जो जैसे पर मंथ का है, पर मंथ वो यहाँ से यहाँ मूव कर गया, फिर नेक्स्ट मंथ यहाँ से यहाँ मूव कर गया, तो जो ये एरिया होगा सबका सेम होगा, क्योंकि इसका भी एरिया सेम, ये भी एरिया सेम, ये भी। देखिए अगर ये जैसे शॉर्टेस्ट पाथ है तो बहुत जल्दी कवर कर गया उसने इतना बड़ा एरिया, इतना बड़ा डिस्टेंस जल्दी कवर कर लिया, और जैसे लॉन्गेस्ट डिस्टेंस पे वो धीरे से कवर कर रहा है ताकि एरियल वेलोसिटी जो हमेशा कांस्टेंट रहे। एरिया पर यूनिट टाइम, यानी जो एरिया है कितने टाइम में कवर किया अर्थ सन से लेके प्लेनेट तक, वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा। ये केपलर का सेकेंड लॉ था। अब देखते हैं केपलर का third law. Kepler third law क्या बोलता है, जैसे प्लैनेट्स हैं उनका जो टाइम का प्रोपोर्शन होगा, कितने टाइम में वो रिवॉल्व कर रहे हैं सन के अराउंड, टाइम का स्क्वायर उनके रेडियस सेमी मेजर एक्सिस के जो रेडियस का है उसका क्यूब होगा। अब आइए मैं आपको समझाता हूँ कैसे। जैसे मानिए ये एक एक्सिस है, यहाँ पे सन है, ये एक दूसरा एक्सिस है, ठीक है। तो इसका ये माइनर एक्सिस हो गया, ये मेजर एक्सिस हो गया। वैसे ही इस बड़े वाले का ये माइनर एक्सिस, ये मेजर एक्सिस, मतलब मेजर एक्सिस बड़े वाले का यहाँ से यहाँ तक हो गया पूरा, और छोटे वाले का यहाँ से यहाँ तक हो गया major axis, semi major axis. Major axis ये पूरा हो गया तो उसका सेमी कर दिया तो ये हो गया। तो कहने का मतलब क्या है कि एक प्लेनेट है ये, एक प्लेनेट है ये, तो इसको रिवॉल्व होने में जितना टाइम लगेगा और इसको रिवॉल्व होने में जितना टाइम लगेगा, तो उसके बारे में बताया था हमारे केपलर के थर्ड लॉ में। जैसे बोला था उन्होंने T square is directly proportional to R cube, यानी अगर मैं मानता हूँ ये जो सेमी मेजर एक्सिस है वो एक रेडियस मानता हूँ मैं, तो इसका क्यूब इस प्रोपोर्शनल होगा इसके टाइम ऑफ रिवोल्यूशन के। वैसे इसका, इसका जो क्यूब होगा यहाँ से यहाँ तक का क्यूब, वो इसके टाइम ऑफ स्क्वायर के इक्वल होगा, प्रोपोर्शनल होगा। ये बताया था। A planet moves round the sun in such a way that the square of its time period is proportional to the cube of semi major axis, cube of semi major axis of its elliptical. Elliptical path में जो सेमी मेजर एक्सिस है उसका क्यूब टाइम के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होगा। हर प्लेनेट का, जैसे अब क्या है, जैसे अब किसी प्लेनेट का बोल दिया आपको क्वेश्चन में कि इस प्लेनेट का जिसे अर्थ है इसका टाइम 365 डेज है और इसका रेडियस मान लीजिए लेट सपोज थाउजेंड किलोमीटर मान लीजिए, मैं एक, एक बात बता रहा हूँ आपको, ठीक है। तो आपको बोला जाए कि अगर इसका, जैसे ये दूसरा प्लेनेट है मार्स, अगर इसका बोला जाए 1500 किलोमीटर है तो बताइए कितने दिन में रिवोल्यूशन कंप्लीट करेगा। तो सिंपल सा है, आप करेंगे 365 का square into is equal to thousand का क्यूब, और इधर करेंगे एक्स का square is proportional to 1500 cube, दोनों को डिवाइड कर देंगे तो 365 का स्क्वायर डिवाइड में x square equal to thousand का स्क्वायर क्यूब अपॉन में 1500 का क्यूब। तो यहाँ से हम लोग का एक्स निकल जाएगा, कितने दिन में रिवोल्यूशन कंप्लीट कर रहा है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, आपका ग्रेविटेशन कंप्लीट हो गया है। तो मैं आपको इसका क्वेश्चंस करा दूंगा। जैसे ही हम लोग का 3-4 टॉपिक कंप्लीट हो जाता है, एक दिन हम क्वेश्चन की सीरीज़ लाएंगे जिसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस होंगे पेपर पैटर्न्स के अकॉर्डिंग। तो फ्रेंड्स, आपको ये सेशन कैसा लगा, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और अपने कोई भी डाउट्स हो या फिर हम लोग के लिए कोई सजेशन हो तो प्लीज़ कमेंट करिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि बहुत अच्छे बच्चों तक पहुँचे, और हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलें।